आप हमारे चैनल को YouTube में Ashan upay नाम से सर्च कीजिए, हमारे वीडियो में जाइए, वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब बटन लिखा है उस बटन को आप दबा दें और पास ही जो घंटी है उसको भी आप क्लिक कर दें। ऐसा करने से
नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, कौन अमीर नहीं बनना चाहता, इसके लिए वह बहुत सारे उपाय करता है। ऐसे ऐसे उपाय करता है मगर उसको फायदा नहीं होता, तो अंत में वह अपनी किस्मत को दोष देता है। दोस्तों, किस्मत को दोष देने के साथ हमें कुछ ऐसे अचूक उपाय करने चाहिए जिसे हम अपनी किस्मत को दोष नहीं दें बल्कि अपनी किस्मत को बदल लें। दोस्तों, तो आज हम आपके लिए एक लौंग का उपाय लेकर आए हैं। अगर आपने यह लौंग का उपाय कर लिया तो आपको किसी भी चीज की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, इससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इससे आपके लिए नए वीडियो बना पाते हैं। दोस्तों, घर में चुपचाप यहाँ रख दे एक लौंग, इतना पैसा बरसेगा कि आप संभाल नहीं पाओगे। दोस्तों, आप अगर नौकरी में तरक्की नहीं कर पा रहे हैं, जिंदगी में आपको किसी न किसी प्रकार की कोई समस्या आपको घेरे हुए हैं, आप जो कार्य कर रहे हैं वो हो नहीं पा रहा है, तो आज हम आपके लिए एक सादा सिंपल उपाय लेकर आए हैं। इसके लिए आपको बाजार से किसी कोई सामान की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, कोई चीज नहीं लाने वाली है, बस आपको अपनी सच्ची श्रद्धा और मन से इस उपाय को करना है। ये करने से ही आपके घर में बरकत आने लगेगी और आपके यहाँ इतना पैसा बरसेगा कि आप संभालना मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप इनकम टैक्स नहीं दे पा रहे हैं तो समझ लीजिए इस उपाय को करने मात्र से आपके पास इतना पैसा आने लग जाएगा, आपके बच्चे आराम से पढ़ पाएंगे। दोस्तों, आपको करना है एक लौंग लेना है। आप लौंग लेने के बाद आप बुधवार के दिन गणेश जी का वार रहता है, इस दिन इस लौंग को आप गणेश जी का मंत्र, गणेश जी के आगे इस लौंग को रख दें और गणेश जी के आगे इस मंत्र को ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ निर्विघ्न कुरु देव सर्व कार्येषु सर्वदा, इस मंत्र को आपको बोलना है। इस मंत्र को बोलने के बाद आप इस लौंग को एक लाल कपड़े में बांध दें और लाल कपड़े में बांधकर आप गणेश जी के पीछे इस लौंग को रख दीजिए और अपने मन में सच्ची श्रद्धा के साथ आप भगवान से यही प्रार्थना कीजिए कि आप जितना हो सके उतना कमाएं और आपके उस पैसे की ज़्यादा से ज़्यादा बरकत हो। दोस्तों, आप ये उपाय करते समय यह ध्यान रहे, आपके अलावा इस उपाय के बारे में किसी को पता नहीं हो और आप अपने मन में हमेशा नेक ख्यालात ही रखें।
रखने के बाद आप इस लौंग को एक अपनी तिजोरी में रख दीजिए। ये आपको केवल इतना सा उपाय करना है। ये उपाय करने मात्र से आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा होगी और इसके साथ गणेश जी की आपके ऊपर बल, बुद्धि, विद्या, ये तीनों आपके साथ होंगे तो आपका कोई बाल बांका नहीं कर पाएगा। मित्रों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर करें ताकि हम आपके लिए अधिक से अधिक वीडियो बनाने में मदद कर सकें। धन्यवाद दोस्तों। जय श्री राम।